और अगर आप नहीं है तो जरूर सिस्क्राइब करना बेल आइकन प्रेस करना ना बोले सकूमा एक्सपोर्ट लिम्टिट इसके स्टॉक के बारे में इस कंपनी के बारे में लगभख कई वीडियोस मैं बना चुका हूं और समय समय पर अपडेट करता रहता हूं फिलाल आज भी इसमें भारी गिरावट है और मार्केट में भी साढ़े 400 पॉइंट करीब टूट चुका है सिंसेक्स तो बजट के बास से जिस प्रकार से लागातार गिरावट का दावर चल रहा है ऐसे में सभी स्टॉक से मोसली मार पड़ी है लार्ज कैप को कुछ कमपनियों को छोड़ के जिनके बहुत अच्छे फंडमेंटल्स रहे हैं या आईटी सेक्टर के स्पैशल उन पे ज्यादा परभावद नहीं पड़ा लेकिन काफी उनमें भी गिरावट आई है तो जो माइक्रो कैप कमपनियों थे उनमें काफी गिरावट आ चुकी है तो आज हम बात करेंगे सकूमा एक्सपोर्ट लिम्टेट कि क्या हमें करना चाहिए और इसमें लोवर सरक्ट भी लगा उसके बारे बताएंगे आज है पहली अगस्त 1 अगस्त 2019 BSC पे 12 बच के क्यावन मिनट है और 11 रुपए 52 पैसे के भाववपे ट्रेट कर रहा है और इसमें 10% की आज गिरावट है और ये देखिए इसका जो प्राइस बैंड था लोवर प्राइस बैंड 11.60 का तो आज इसमें जो है लोवर सरक्ट लगाना एक्शुली होते इसलिए है क्योंकि जो रिटेल निवेशक होते हैं उनको ज्यादा नुकसान न पहुंचे बहुत ज्यादा ट्रेडिंग हो रही थी इसमें बाइंग सेलिंग हो रही थी जहां तक मैं समझता हूं मेरा अपना पॉइंट अभी है तो इस वज़े से इसमें आज lower circuit लग चुका है और only sellers है इसमें और chart देखिए इसमें ग्रहन कब से लगा अगर हम देखते हैं देखें no doubt results तो खराब आया ही है quarter 4 के तो results तो बहुत सारी कंपनियों खराब आते हैं लेकिन इनकी stock की इस company के stock की उस दिन से ग्रहन लग गया है जबसे इसने split किय तो split किया तो देखें 10 की face value से 1 की face value आ गया मतलब उसने 1 share के 10 टुकड़े कर दिये थे तो जब 10 टुकड़े हो गये बड़े price के जो shares होते हैं उनमें ज्यादा तर traders क्योंकि बहुत सादा माल उठा नहीं सकते तो बड़ी price के shares में generally avoid करते हैं लेकिन जब छोटी price में मिलते ह बहुत सारी quantity उठाने को तो उसमें जबरदस्त no doubt trading होती है वोल्टाइल होती है तो इस तरीके से तबसे लगातार इस stock मेंने जो watch किया गिरावट का दौर चल रहा जबकि एक trading की एक export की जबरदस्त कंपनी दाल, चावल, तेल और मसाले के जितने ही प्रकार है शुगर काई countries में Middle East में export करती है, इरान में करती है, rice करती है, बहुत सारे अच्छे अच्छे products export करती है, तो थोड़ा सा trade war की वज़े से भी काई countries में आपसी सहमती ना होने की वज़े से भी इस पर प्रभाव पढ़ा, इस की net sales पर प्रभाव पढ़ा, वो हम results में भी देख सकते है इस तरीके से धीरे-धीरे इस कमपनियों के काफी चीज़ें प्रतिकूल होती गई और आज ये एक penny stock बन गया है, तो penny stock जो 10 रुपए के नीचे होता है, उसको हम penny stock चनरली अपने Indian market में बोलते हैं, और market cap जो इस समय है 245 करोड की earning per share, हालां कि हम दूसरे उस पर देख लेत 70 करोड की है, और face value एक की वो तो बताई, लिस्टेड है, 8 March 2006 से, peer ratio है 3.91 की, इस हसाब से काफी सस्ता हो चुका है, और earning per share देखें यहाँ पर 3 रुपए भी 27 का, और price to be 0.80 के delivery इसकी 47 के आसपास है, dividend paying stock है, तो यहाँ पर हमने देखा, अगर हम financial पर इसके देख लेते हैं, balance rate पर भाई करजा तो नहीं हो गया इस पर, करजा भी 25 करोड का था, जो के जादा नहीं था, और results हम देखते हैं, पहले हम return देख लेते हैं, तो return अब जो रहे गए हैं, क्योंकि नो डाउट यह एक multi-bagger stock था, बहुत लोगों को अच्छा कमा के दिया, जिन्होंने पैसे 10 स लेकिन एक साल से लगातार negative returns हैं, चाहिए एक साल में 30% का, यह till date में 500% का, 6 months में 69%, जिन्होंने एक मेने पहले भी इसमें इन्वेस्ट किया, उनको 10% का नुक्सान हो रहा है, सौरी एक मेने नहीं जिन्होंने आज भी इन्वेस्ट किया, मतलब हाँ 10% के इसमें गिरावट है, एक मेने पहले जिन्होंने पैसे लगाए तो 22% के साबसे गिरावट है, 1 week में भी 29% गिर चुका है, तो काफी लगातार गिरावट पर गिरावट, गिरावट पर 4 के हम रेजल्स अगर compare करते हैं तो net sales में देखी यहाँ पर 24% के सीधे गिरावाट है तो अब जब sales ही sales में गिरावाट है तो obviously profit में कैसे होगा operating profit में भी देखी यहाँ पर 40% के आसपास के गिरावाट थी downside है और net profit में भी यहाँ पर 44% के और margin में भी यहाँ पर 0.70 की negative side है इस तरीके से अगर हम चलिए March 18 से March 19 में भी compare करते हैं तो again यहाँ पर पिछले साल के मुकाबले March 18 के मुकाबले March 19 में भी यहाँ पर net sales में 10% के आसपास की गिरावाट है हाला कि operating profit 75% की upside है और net profit में भी 7.3% की upside है और margin में भी यहाँ पर 1.26% की upside है तो year on year net profit तो ठीक है लेकिन net sales में obviously गिरावत थी इस तरीके से quarter के इनकी results बहुत बेकार रहे और अगर June के आते हैं quarter 1 के 19-20 financial year के तो अगर उसमें results अच्छे नहीं रहे तो थोड़ा सा दुक की बात होगी मुझे लगता है कि और नीचे की level पे भी हमें देखने को मिल सकता है बट कोई बात नहीं निराश होने कोई बात नहीं market ही पूरा गिर रहा है तो कहां बच के जाएंगे ऐसे में यह हो सकते है कि हम SIP करें SIP ही बेतर हमारे पास option है सारा पैसा कभी एक साथ लंब समना डाले हां आपको लगता है कि जिन कंपणियों में आपको भरोसा है कि लंबे समय में इनोंने बना के दिया और आगे आने वाले समय में इनका स्टॉक के बात कर रहा हूं कि सकूमा भी काफी गिर चुका है तो मैं इतने लॉस में बेचने के सलाह तो नहीं दूँगा क्योंकि आप बेचके कहीं दूसरे स्टॉक में आप कहां गुसेंगे हो सकता जो स्टॉक आप लें वो भी वो भी टूट जाए क्योंकि पूरे कराना चाहते हैं वो ध्यान देने वाली बात है रिसर्च का विशह है ओटो सेक्टर भी गिरा हुआ है और पूछिए मत सारे सेक्टर प्रभावित है इससे तो सकूमा एक्सपोर्ट का जो सिचुएशन है लोग सर्किट लग चुका आज तो मैं यही कहूंगा कि अभी जहाँ हो या पर कोई ऐसी इन्फोर्मेशन भी हो तो आप जरूर कमेंट बॉक्स में हमें लिखें और मिलते हैं जल देखने वीडियो के साथ थेंक्यू